जब भी कोई चार्ज पार्टिकल पर्पेंडिकुलर मागनेटिक फील्ड में मूव करता है, तो वो किस में मूव करता है न? सरकल, पर ये तो कोई ज़रूरी नहीं कि चार्ज पार्टिकल में वी में और बी में हमेशा एंगल 90 हो, ये कोई ज़रूरी नहीं कि आपको नमेरिक पर अगर 90 नहीं है तो वो सरकल में मूव नहीं करेगा वो कैसे मूव करेगा इसको एक बार चेक करते हैं ठीक तो अगर कोई चार्ज पार्टिकल कैसे मूव करता है suppose this is the direction of magnetic field ये रहा का magnetic field और suppose this is the direction of velocity vector ये रहा V vector और दोनों के बीच में एंगल कितने है थीटा तो V vector और V vector में एंगल कितने है थीटा अब अगर ये थीटा 90 होता है अगर ये थीटा 90 होता है तो चलो पहले वही कर लेते हैं ये लो तो मेरे को आंसर दो कि अगर suppose करो ये चार्ज पार्टिकल यहां जाने की बजाए यहां जाता making an angle of 90 with B तो पार्टिकल किसमें मूव करता है इन? वी और वी में एंगल कितने है तो वी और वी में एंगल 90 है तो पार्टिकल किसमें मूव करता है इन? सर्कल हाँ वो अलग बात है कि आपको डाइगरम आपके पसंद का नहीं आया क्योंकि आपको ऐसे डाइगरम याद हो चुका है कि अगर मागनेटिक फिल्ड ऐसे है बोड के अंदर है और पार्टिकल की विलॉस्टी यह रही वी और वी में एंगल 90 है पिर अँगल कियो हो वी और वी में एंगल 90 है उसर्कल लेकिन जब यह केसा आता है अब इमएजिन नहीं कर पाते है कि इसमें कैसे गगा तो अगला question बताओ अभी आ रहे हैं तो यह तो मानते हो particle circle में move करेगा तो अगला case यह बताओ अगर यह circle में move करेगा तो circle में circle ऐसे बनेगा या circle ऐसे बनेगा या circle ऐसे बनेगा या ऐसे बनेगा तो कैसे, क्या direction होगी circle बनाने की पहले भो भी देखी लो, तब आगे चलते हैं, ठीक है, तो पहले यही case clear कर ले, तो कितने लोग कहते हैं कि particle बोड ऊपर से बोड के बाहर आएगा और फिर नीचे enter करेगा, बोड के अंदर फिर बाहर आएगा फिर ऐसे, मतलब कितने लोग यह मानते हैं कि particle ऐसे मूव करेगा, और कितने मानते हैं particle ऐसे मूव करेगा, तो पार्टिकल अगर, पार्टिकल की डारेक्शन देखनी है, तो मैं आपको रूल बचाता हूँ देखते कैसे हैं, क्योंकि यह पुराना केस नहीं है, पुराना केस तो बड़ा सान था फड़ाफट, दिखता था circle बोड के उपर है, इसमें circle बोड के उपर नहीं है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर B और V दोनों बोड के उपर हैं, अब देखो होगा क्या, फ्लैमिंग का रूल लगा लेते हैं, चलो, फ्लैमिंग का रूल क्या कहता है, यह charge particle है, क्यों? तो B कहां पर है, यह रहा, velocity कहां है, charge particle की, उपर, तो force कहां लगेगी, magnetic board के inside, क्या यह point clear है, पहले तो यह बताओ, B यह रहा, action of positive charge यह रही, तो force कहां लगेगी, board के inside, राइट, आप मुझे एक बात बताओ, board के inside अगर force लग रही है, तो force, और आपको मालूम है कि circle बनेगा, तो force हमेशा कहां point करती है, towards center, यानि कि अगर कोई particle यहाँ पर है, और उसका center यहाँ है, क्योंकि force यहाँ कर रही है, तो अब imagine करो, जैसी यह एक particle है, ठीक है, मैं यह case ले रहा हूँ, particle की, मैं फोड़ा बाहर निगालता हूं इसे, particle की velocity यह रही, B यह रहा, B यह रहा, velocity यह रही, तो आपने क्या बोला, कि force कहां लगेगी, inside, तो circle का center यहाँ कही मिलेगा आपको, राइट, जब circle का center यहा particle यहाँ से उपर जा रहा है, तो घूम के तो ऐसी जाएगा न, तभी circle का center यहाँ सेट बैठेगा, अगर particle का velocity vector इधर है, तो घूम घूम के center यह मिलेगा उसे, पर सोचो, अगर particle उपर जा रहा है, पर center उसका, जो center है, उसका यहाँ की बजाए यहाँ होता, अगर मान लो, तो particle फिर अपने center के बाउट ऐसे घूमता, तो अगर particle उपर जा रहा है, और center पीछे है, तो particle को ऐसे आना है, और अगर particle उपर जा रहा है, और center आपको पता लगया, इस तरफ है, तो आपको इतना flaming लगाने के जुरूत ही नहीं है, आप यह देखो, अगर V vector यह रहा, और center इदर है, तो अगर V vector ऐसे है, और center पीछे है, तो ऐसे घूमेगा, अब क्योंकि Fleming का रूल क्या कहता है यहां पर, कि B ऐसे है, V ऐसे है, force पीछे है, force पीछे है, force पीछे होने का मतलब center कहीं पीछे है, तो यह particle सीधा जाके, बोड के अंदर घुसेगा, और फिर बोड के ब कि अगर V vector ऐसा दिक रहे, यह न दिखेगा नहीं पर, तो ब आर लो, V vector यह., center यह रहा, तो center के पाउट ऐसे घूमेगा, क्योंकि center यह पर आपर है, particle ऐसे घूमेगा, और अगर center यहां जाता, तो particle ऐसे घूमेगा, तो इसलिए, यहां पर center जाता है, तो particle ऐसे घूमेगा, clear यहां तक तो इस direction में particle circle में घूमेगा clear है पर हमारा यह question नहीं है हमारा यह question है कि इस case में तो इस case में हमें यह बताया गया कि suppose this is magnetic field B vector यह रहा हमें बताया गया कि इस में यह आपकी velocity vector की value है यह आपका velocity vector है यह रहा making an angle of क्या theta ठीक है यह आपक अब इसका path क्या होगा यह question है एक काम करते है velocity vector के दो components लेते हैं एक component यह लेते हैं जिसकी value क्या होगी V cos theta और एक component यह लेते हैं जिसकी value क्या होगी V sin theta क्या यह step clear है ठीक है यह आपक अब जब मैंने velocity vector के components ले लिए तो अब मुझे इस vector के साथ calculation नहीं करनी क्योंकि अब मैं जो calculation कर रहा हूँ वो किस के साथ करूँगा इसके components के साथ करूँगा क्या step clear है तो अब यानि की velocity vector को हमने दो components में divide कर लिया एक ये रहा एक ये रहा अब एक बात बताओ अगर दो minute के लिए भूल जाओ कि ये velocity ये जो velocity है ये ही नहीं suppose करो मान लो एक minute के लिए imagine करो कि ये velocity ही नहीं बस ये velocity है अब ये जो velocity है ये b के साथ angle क्या बना रही है 90 तो ये velocity particle को कैसे घुमाने के कोशिश करेगी in circle देखो कोई भी velocity है चाहिए वो किसी भी फॉर्म में हो 10 मीटर पर सेकेंड, 15 मीटर पर सेकेंड V, V साइं थीटा, V कोश उसे क्या फर्क पड़ता है ये कोई वेल्यो होएगी velocity की जो भी होगी ये velocity का कॉमपोनेंट बी के साथ angle क्या बना रही है 90 clear रहे हाँ तक और अगर angle 90 बना रहा है तो उस case में हमारे पास जिसमें क्या होगा ये particle किसमें घुमाएगी चार्ज पार्टिकल को इन circle अगर माननो जो ये ही velocity होती तो circle मानते हो को doubt इसमें पर हमारे पास एक और velocity है जिसकी value क्या है V cos theta अब V cos theta कहा है कर रही है इस सरफ अगर इसको भूल जाएं इसको भूल जाएं और सिरफ इसकी बात करें चार्ज पार्टिकल की velocity magnetic field के साथ है जब भी चार्ज पार्टिकल magnetic field के साथ मूव करता है उसके ओपर magnetic field कोई force लगाती नहीं तो magnetic field तो कोई force इसमें लगाएगी नी यानि कि X axis में there will be no acceleration तो V cos theta is always a constant तो पार्टिकल का V cos theta पार्टिकल को straight away यहां लेके जाने की कोशिश करेगा अभी सीदा चल मेरे उपर magnetic field कोई force लगाएगी नी तो मैं तरे को आगे ले चलती हूं तो V sin theta velocity पार्टिकल को किस में घुमा रही है in circle V cos theta पार्टिकल को कहां लेके जा रही है right पे अब दोनों विलोसिटी लगतों इकठी रही हैं पार्टिकल पे तो V cos theta कहती है चल तेरे को सरकल में घुमाती हूं V cos theta कहती है चल तेरे को आगे लेके जाती हूं पार्टिकल को दोनों का मानना पड़ेगा तो पार्टिकल क्या कहेगा चल मैं circle में घुमता हूं और मैं आगे भी चलता हूं तो यह देखो diagram क्या बनेगा circle आगे circle आगे तो इस diagram को इस diagram में यह देखो यह magnetic field है यह magnetic field है तो यह आपका V vector है और यह theta तो पार्टिकल का जो motion होगा वो ऐसा होगा घूमेगा भी और आगे भी जाएगा घूमेगा भी और आगे भी जाएगा V sin theta इसको circle में घुमाएगी V cos theta इसे आगे लेके जाएगी इस जो यह जो diagram है तो helix का मतलब है कि इसको घूमा भी रहे और आगे भी जा रहे घूमा भी रहे और आगे भी जा रहे तो क्या यह point clear है यहां तक तो इसी लिए यह देखो case number 3 जब भी कोई particle V vector के साथ angle velocity का क्या बनाता है theta तो velocity के दो components है V cos theta V sin theta तो particle क्या करेगा आगे जाएगा particle आगे जाएगा because of V cos theta और circle में घूमेगा because of V sin theta तो particle का जो diagram बनेगा वो कैसे बनेगा helical बनेगा इसको चलो mathematically एक बार study करते हैं तो इसको फिर से एक बार देखते हैं कि इस helix में calculations use कैसे की जाती हैं ये suppose आपके पास फिर से एक बार magnetic field है V vector ये आपके पास velocity vector है V vector और ये angle है theta आपने इसमें जो velocity के दो components लेने हैं पहला component क्या लेने हैं V cos theta V cos theta और ये वाला component क्या लेने हैं V sin theta ठीक हो गया यहां तक ये diagram clear है ये V sin theta particle को किस में घुमारी है इन circle तो यानि कि particle जब circle में घूम रहे है उसके पास velocity V नहीं है उसके पास velocity कितनी है V sin theta तो जहाँ जहाँ पिछले expression में V use किया था वहाँ वहाँ replace कर दो V को किस के साथ V sin theta के साथ clear है तो कैसे ये देखो इसके अंदर जो magnetic force है वो क्या provide करेगी centripetal force ये step तो same है ठीक है बोलो magnetic force इसमें कितनी है B Q into बोलो क्या V sin theta ये step समझ में आया देखो इसको ऐसे समझो मैं आप से अगर एक question पूछता हूँ बहुत simple question कि अगर आपके पास ये B vector है ये आपके पास V vector है बस निया question है दोनों में अंगल क्या है 90 बोलो ये charge particle force experience क्या करेगा B Q V sin 90 या फिर straight away B Q V क्या step clear है मतलब अगर velocity और B आपस में 90 पे हैं तो force की value क्या लिखी जाएगी BQV B into Q into V Done अगर मैं अपना question change कर दो हूँ मैं यहाँ पर V की जगा value लिखने वाला हूँ V sin theta तो आपको की कोई बात नहीं हम replace कर देते हैं result को यहाँ पर V की जगा क्या लिखेंगे V sin theta बस तो क्या ये point clear है अगर ये V होता और B और V में एंगल 90 होता तो force क्या होती BQV लेकिन अगर V की जगा ये 10 meter per second होता तो यहाँ पर put कर देंगे 10 meter per second अगर 20 होता था 20 अगर V sin theta है तो straight away V sin theta क्या ये step clear है ठीक है आतर तो इसका मतलब क्या मैं ये बोल सकता हूँ कि मेरे इस question के अंदर मेरे इस question में V sin theta responsible है circle में घुमाने के लिए तो centripetal का formula BQV नहीं BQV sin theta और is equal to centripetal का formula क्या होता है बोलो MV square by मालों R radius में है हलिक्स बन रहे है तो अगर ये helix बनाएंगे तो इसका जो radius बनेगा let us suppose वो कितना है R अब M into कौन सी velocity के साथ हम काम कर रहे है जो circle में घुमारी है उसकी value कितनी है M V sin theta V नहीं है तो centripetal का formula M into क्या पूट करेंगे V sin theta का square by R जो जो काम पिछले expression में V V ने किया था वो काम इसमें कौन करेगा V sin theta V sin theta करेगा मैं पूब भी कर सकता हूं जैसे अगर मान लो V और V में एंगल 90 है पिछला case बन गया तो पिछले case में sin 90 1 sin 90 1 आंसर फिरा गया M v square by R तो point समझ में आ रहे है बर इसके अंदर पिछला case ही है बर instead of using V we are using V sin theta तो centripetal force में M v sin theta square by R तो यहां से जब इसे cancel करेंगे तो radius की value आएगी हमारे पाद पुराना radius की आया था M v लेकिन यहां पर V नहीं है यहां पर V की जगा V तो यहां पर भी result change हो जाएगा V sin theta अगर angle 90 हुआ तो फिर sin 90 के 1 तो answer पुराने वाल आ जाएगा M v by b q तो यह step clear है तो अगर V और V में angle 90 है फिर तो radius M v by b q और अगर 90 नहीं है तो M v sin theta by b q बस यह फरक है तो यह आपके पास क्या आ गया helix का radius आ गया अब radius निकालने के बाद अगर मैं पूछू इसका time period निकालो एक circle का चकर कितनी देर में पूरा होगा 2 pi r by velocity V अरे V कैसे एक चकर circle का V के साथ थोड़ना cover हो रहा है V sin theta के साथ cover हो रहा है तो जहाँ जहाँ V है वहाँ V sin theta तो 2 pi r upon V sin theta तो यहाँ पर time period will be equal to 2 pi r की value कितनी है m V sin theta divided by b q divided by V sin theta यहाँ से यह cancel तो time period क्या आ गया 2 pi m by तको time period में कोई फरक नहीं पिछला circle वाला time period और यह time period में कोई फरक नहीं है इस रमेन same radius में फरक है time period में फरक नहीं है frequency is reciprocal of time period तो frequency में भी कोई फरक नहीं है यह रहा और omega में भी कोई फरक नहीं है same expression है बढ़ आपको concept समझ में आया कि इसमें radius की value कैसे निकली और path इसमें helix के हूँ हुआ अब इसके अंदर आपसे एक और term पूछी जा सकती है क्या पूछी जा सकती है आपसे पूछा जा सकता है कि आपसे वो यह पूछेगा कि suppose करो एक जब यह helical path follow कर रहा होगा तो ध्यान से देखना एक particle start हुआ circle complete हुआ जहां से वो start हुआ था जहां पर वो end होगा वो same point ने हो सकते क्योंकि particle को सासत कहां जाना है आगे जाना है तो मान लो एक particle यहां से start हुआ एक चक्कर जब उसका पूरा वो थोड़ा सा आगे land करेगा तो starting point अगर यह है तो ending point थोड़ा सा आगे है क्योंकि उसासत आगे भी जा रहा है तो एक चक्कर में starting और ending point में कुछ distance आएगा उस distance को उस distance को नाम दिया जाता है pitch तो pitch का मतलब कि helix में एक point से particle start हुआ end वो गहीं और कर रहा है एक चकर के बाद निकालनी है तो मुझे अपनी equation किस axis पे लगानी है x axis पे अब कौन सी velocity responsible है particle को x के along move करवाने के लिए v cos theta तो कौन सी velocity v cos theta clear है यहां तक तो x axis में velocity की value क्या है constant है तो velocity है कितनी v cos theta which is constant clear है v cos theta constant तो constant velocity में कौन सी equation यूज करते है s is equal to v t अब मेरे को s का मतलब horizontal distance को क्या नाम देंगे इसमे pitch तो s का मतलब क्या है pitch और velocity horizontal में कितनी यूज करनी पड़ेगी v cos theta और pitch के लिए time period क्या लिया जाता है capital T तो एक चकर में time period capital T और capital T हम निकाल चुके है v cos theta into capital T कितने है 2 pi m by b q तो ये formula किसका आजाएगा pitch का formula आजाएगा तो pitch कैसे calculate करनी है x-axis में और बाकी circular motion के लिए consistency velocity responsible है v sin theta तो अगर आप इसे check करें ये देखो अपनी इसमें थियोरी में तो ये ये री pitch magnetic field present है v cos theta v sin theta इसमें radius of helix क्या होगा m v sin theta by b q time period क्या होगा 2 pi m by b q और pitch क्या होगी v cos theta into time period 2 pi m by b q तो क्या ये points सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें